नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे 5paisa capital company के बारे में। इस कंपनी का एनालिसिस करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 5paisa capital के बारे में, उससे पहले हम यहाँ पे उनके वेबसाइट पे आ चुके हैं। तो इनका प्रोडक्ट क्या है, ये किस सेगमेंट में काम करते हैं। तो अगर हम बात करेंगे एक डिस्काउंट ब्रोकर है, तो यहाँ पे इनका जो सेगमेंट है, यहाँ पे कंपनी का 5paisa डॉट कॉम जो ये है, यहाँ पे 5paisa यहाँ पे स्टार्ट हुआ था 2017 में। ये एक फिनटेक कंपनी था। इसका जो मेन सेगमेंट है, यहाँ पे एक डिस्काउंट ब्रोकर है, उसके साथ में यहाँ पे डिपॉजिटरी सर्विस भी है, वहाँ पे रिसर्च भी करते हैं, उसके साथ में फाइनेंशियली प्रोडक्ट है। तो वहाँ पे ये जो कंपनी है, कंपनी का अगर आप आके यहाँ पे देखेंगे कंपनी ने क्या ग्रोथ किया है, अभी 171% का ग्रोथ दिया है यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 20 में। तो एक बहुत बड़ा एक अच्छा सा ग्रोथ यहाँ पे नजर आया है। तो यहाँ पे कंपनी का यहाँ पे अगर हम चेक करेंगे रेवेन्यू कहाँ से आता है, कंपनी का जो रेवेन्यू आता है यहाँ पे 21% आता है यहाँ पे इंटरेस्ट इनकम से, बाकी जो 79% आता है यहाँ पे ब्रोकरेज और कमीशन से आता है 79%। तो यहाँ पे कंपनी जो है ब्रोकिंग फील्ड में भी है, यहाँ पे म्यूचुअल फंड भी है, उसके साथ में रिसर्च भी करते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारा फाइनेंशियली प्रोडक्ट है, ठीक है। तो इसके साथ में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सब्सक्रिप्शन मॉडल भी इनका है, जो कि ये सब्सक्रिप्शन मॉडल रिसर्च वगैरह ये भी सब प्रोवाइडिंग करते हैं, swingtrading के लिए भी प्रोवाइडिंग करते हैं, स्मार्ट इन्वेस्टर के लिए पैकेज भी प्रोवाइडिंग करते हैं। तो ये सारे सिस्टम है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो कंपनी का मार्केट कैप है कि 1000 बिलो कंपनी का मार्केट कैप है, जो कि 919 करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का अगर पी के बारे में बात करेंगे 60 का पी पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है। कंपनी में डेट टू इक्विटी रेशियो के बारे में अगर बात करेंगे, कंपनी के ऊपर डेट है 0.8% का डेट है, मतलब यहाँ पे 80% का डेट है। और कंपनी का अगर लाइफ टाइम हाई के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 580 लाइफ टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 312 के पास में। तो यहाँ पे अगर हम कंपनी का एक ग्रोथ भी चेक करेंगे, यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर ग्रोथ चेक करते हैं, यहाँ पे 12 क्वार्टर्स का जो है, यहाँ पे अगर रेवेन्यू हम देखते हैं, रेवेन्यू में कंसिस्टेंटली रेवेन्यू बढ़ रहा है। आप अगर ये चीज़ नोटिस करेंगे, यहाँ पे 20.91 यहाँ पे रेवेन्यू था, उसके बाद में सेल्स 22 हुआ, 23 हुआ, उसके बाद में यहाँ पे 26 हुआ, उसके बाद में डायरेक्टली 35 हुआ, उसके बाद में 42 हुआ। मतलब कंटिन्यूसली यहाँ पे रेवेन्यू में ग्रोथ बहुत बढ़िया से नजर आ रहा है। अभी आके 80 करोड़ का ग्रोथ हो चुका है, मतलब यहाँ से 20 करोड़ से लेके 80 करोड़ हो चुका है। एक बहुत बढ़िया सा फिगर अभी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रॉफिट के बारे में, प्रॉफिट अभी 0.74% मतलब मीन्स यहाँ पे 74 लाख का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। कंपनी का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे ईयर ऑन ईयर अगर ग्रोथ के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे रेवेन्यू में बहुत बढ़िया सा यहाँ पे नजर आ रहा है ग्रोथ। यहाँ पे देखिए 2019 को यहाँ पे 61 करोड़ का सेल्स था, उसके बाद में यहाँ पे 108 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिला, उसके बाद में 195 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिला, अभी 258 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है, जो कि कंपनी बहुत बढ़िया से रेवेन्यू ग्रो हो रहा है। इस हिसाब से अगर हम प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, प्रॉफिट ओनली 15 करोड़ का प्रॉफिट है। यहाँ पे कंपनी ग्रोइंग के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है, कंपनी बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन भी कर रहा है। यहाँ पे यहाँ पे अगर हम रिजर्व के बारे में बात करेंगे, रिजर्व भी बहुत बढ़िया से अभी आपको बिल्कुल नजर आएगा। 113 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व देखने को मिला था, जो कि मार्च 2020 को। अगर यहाँ पे हम चेक करते हैं, यहाँ पे 131 करोड़ का रिजर्व देखने को मिला है, जो कि बहुत बढ़िया से ग्रोइंग हुआ है। उसके बाद में यहाँ पे अगर सितंबर 2021 को देखते हैं, रिजर्व में बहुत बढ़िया से ग्रोथ नजर आ रहा है, 338 करोड़ का रिजर्व देखने को मिल रहा है। कंपनी बहुत बढ़िया से ग्रोथ कर रहा है। यहाँ पे अगर हम आगे चेक करते हैं, यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग में 29.95% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में 24.87% का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में 45% का होल्डिंग है। फ्रेंड्स, ये स्टॉक में अगर हम बात करेंगे, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे 1.4% का तेजी देखने को मिला था, जो कि 4.5 रुपीज़ का तेजी देखने को मिला था। यहाँ पे अगर डिलीवरी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 50% का डिलीवरी देखने को मिल रहा है, जो कि बत्तीस हज़ार चार सौ इकसठ क्वान्टिटी ट्रेडिंग हुआ था। यहाँ पे 16,362 क्वांटिटी डिलीवरी देखने को मिल रहा है। बहुत बढ़िया से यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिला है। लेकिन स्टॉक में काफ़ी एक फॉल देखने को मिला है, जो कि इस हिसाब से अगर हम देखेंगे, एक बार चार्ट पैटर्न में जाके देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी एक बड़ा करेक्शन हो चुका है। तो इस हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे लाइफ टाइम हाई से लेके स्टॉक यहाँ तक यहाँ पे 47% का करेक्शन हो चुका है। तो अभी करना क्या है, ये स्टॉक में बाइंग करना सही रहेगा या तो फिर ये स्टॉक में से निकल जाना चाहिए? मेन पॉइंट है, जो काफ़ी सारे फ्रेंड्स से हमारे मैसेज कर रहे थे कि ये स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए, हमने ऑलरेडी पोजीशन बना के रखा हुआ है, ये स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए। फ्रेंड्स, हमेशा मैं एक चीज़ का इंपॉर्टेंस देता हूँ, स्टॉक में हमेशा जब मोमेंटम में होता है उस टाइम पे आपको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि लगता हमें तो ज़रूर ऐसा है कि स्टॉक भागते जाएगा, स्टॉक भागते जाएगा, लेकिन कभी ना कभी करेक्शन जरूर आता है। ये चीज़ को भी हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। कंपनी कितना भी बढ़िया हो जाए, 5paisa capital है यहाँ पे, कंपनी बहुत बढ़िया है, यहाँ पे 919 करोड़ का यहाँ पे मार्केट कैप है ये, और 20 साल के बाद में ये 50,000 करोड़ का जरूर बन सकता है, ऐसा बिल्कुल भी जायज़ है, क्योंकि ये कंपनी जिस हिसाब से ग्रोथ हो रहा है, कंपनी का जिस हिसाब से एक्सपेंशन हो रहा है, तो जिस हिसाब से ग्रोथ नजर आ रहा है, रेवेन्यू में भी जिस हिसाब से यहाँ पे बढ़िया से ग्रोथ हो रहा है, तो यहाँ पे आगे आने वाले दिनों में ये बहुत बड़ा Multibagger बन सकता है। यहाँ पे मार्केट शेयर जिस हिसाब से ग्रोथ हो रहा है, यहाँ पे मार्केट कैप और 20 साल के बाद में यहाँ पे 50,000 करोड़ जरूर देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से अभी करना क्या है, फ्रेंड्स, इस हिसाब से अगर हम देखेंगे ये स्टॉक में, मेरे हिसाब से आपको लॉस बुक नहीं करना चाहिए, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, बहुत बढ़िया से रेवेन्यू यहाँ पे इंक्रीमेंट जरूर देखने को मिल रहा है। और कंपनी जिस हिसाब से है, हमारा यहाँ पे म्यूचुअल फंड और यहाँ पे इक्विटी मार्केट में जिस हिसाब से पेनिट्रेशन है, अगर हम आज कंपेयर टू डेवलप कंट्री जहाँ पे हम यूएसए के साथ में अगर हम कंपेयर भी करेंगे तो यहाँ पे बहुत बड़ा गैप नजर आता है। तो यहाँ पे इक्विटी की तरफ बहुत कम इन्वेस्टमेंट होता है, तो यहाँ पे आगे बहुत बड़ा बूम आने वाला है। तो जिस हिसाब से यहाँ पे 2020 को बूम आया है, तो इस हिसाब से आगे भी ऐसे ही बढ़िया सा यहाँ पे ग्रोथ नजर आएगा जो कि इक्विटी मार्केट में। तो मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे आपको बने रहना चाहिए, तो यहाँ पे आगे तो आपको बढ़िया सा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आप शॉर्ट टर्म की बात करेंगे, स्टॉक यहाँ पे गिरेगा तो कहाँ तक गिर सकता है वो भी हमें बिल्कुल नज़र रखना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक में, अगर यहाँ पे स्टॉक यहाँ से अगर नीचे भी आता है तो यहाँ पे 251 के पास में, जो कि 250 के पास में यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। स्टॉक अगर यहाँ पे गिरने, अगर गिरता है तो यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है। यहाँ से कितना परसेंटेज का नीचे गिर सकता है, यहाँ से बिल्कुल अगर फॉल होता है तो यहाँ पे 18% तक गिरने का बिल्कुल प्रोबेबिलिटी है। लेकिन अगर हम बात करेंगे स्टॉक में टारगेट के बारे में, टारगेट कहाँ तक देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे पहला जो टारगेट है, आपको ये टारगेट पहला के लिए ये टारगेट लेके चलना चाहिए, जो कि ये टारगेट है फास्ट 541 का टारगेट तक आप लेके चल सकते हैं। अगर यहाँ से लेके देखते हैं कितना परसेंटेज का आपको गेन मिलता है। फ्रेंड्स, अगर यहाँ से लेके हम यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे 541 टारगेट के लिए आपको यहाँ पे 75% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, जो कि बहुत बेहतरीन गेन हम मान सकते हैं, ठीक है, जो कि 541 टारगेट के लिए भी लेके चल सकते हैं। उसके बाद में अगर आप टारगेट देखेंगे तो यहाँ पे ये टारगेट के लिए भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट 580 तक भी बिल्कुल जा सकता है, इसमें कोई भी ये नहीं है। लेकिन इसको अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हैं तो भी बहुत बढ़िया कंपनी है, कंपनी में बहुत बढ़िया सा आगे आपको ग्रोथ देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर आरएसआई के बारे में बात करेंगे, आरएसआई बिल्कुल 37 पे आ चुका है, जो कि एक बढ़िया सा रेंज पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है। इसका अगर हम वीकली चार्ट भी देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे वीकली चार्ट पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिस हिसाब से वीकली चार्ट है तो इस हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन 2018 से 2017 से लेके इतना बड़ा एक यहाँ पे हमें ग्रोथ नज़र नहीं आया है स्टॉक में। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जब से लिस्टिंग हुआ है तब से लेके अभी तक का अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे जिन्होंने भी इन्वेस्टमेंट किया है यहाँ पे ओनली 26% का गेन मिला है, जो कि लॉन्ग टर्म में। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म में इतना बड़ा ग्रोथ नज़र नहीं आया है, लेकिन अभी जिस हिसाब से स्टॉक में कंपनी में परफॉर्मेंस आ रहा है तो आगे आने वाले दिनों में बहुत बढ़िया सा परफॉर्मेंस दे सकता है, तो हम आगे के लिए स्टॉक में बने रह सकते हैं। लेकिन अगर जिसको swingtrade लेना है तो उनके लिए मैं एक चीज़ बताऊं, यहाँ पे बहुत बड़ा फायदा आपको मिल सकता है। अगर एक साल में भी आपका ये 75% गेन मिल जाए ना तो बहुत बढ़िया सा गेन होता है। एक साल में 75% इसका गेन कोई छोटा गेन नहीं होता है। लेकिन अगर कोई भी स्टॉक में अगर आप पोजीशन बना रहे हैं तो आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आपको स्टॉक में पोजीशन बनाना है। इसमें मेरा कोई बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है तो फिर सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, आपको जो भी करना है आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट है, अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में ज़रूर जुड़ सकते हैं। यहाँ पे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब बहुत कम, हमारा वीडियो तो देख रहे हैं लेकिन यहाँ पे सब्सक्राइब बहुत कम किए हुए हैं, तो आपको ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना चाहिए चैनल को। यहाँ पे मुझे इस हिसाब से लग रहा है, तो अगर आप यहाँ पे पोजीशन बना के चलते हैं, पहला टारगेट आपका रहेगा 541, सेकंड टारगेट रहेगा आपका 580। अगर 580 तक आप बना रहना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। अगर दो साल भी लग जाए ना मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा गेन होता है, ठीक है। लेकिन स्मॉल कैप स्टॉक है, कोई भी पोजीशन बनाने से पहले आप अपना एनालिसिस जरूर कर लीजिए। स्टॉक जिस हिसाब से आपको ग्रोथ दिखा रहा है ना, 88% का गेन है, आपको कोई एक मंथ में नहीं मिलने वाला है। इसके लिए आपको दो साल इंतजार कर, करना पड़ सकता है, या तो फिर उससे पहले एक साल से भी हो सकता है, ठीक है। और कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं, स्टॉक अगर 15-20% फॉल भी हो जाता है, उस टाइम पे हमें इतना नेगेटिव थिंकिंग नहीं आना चाहिए, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक में आप पोजीशन बना रहे हैं। इसका एक बार पुराना चार्ट भी देख लीजिए, स्टॉक यहाँ से एक बार जब फॉल हुआ था, यहाँ पे देखिए कितना परसेंटेज फॉल हुआ था, 47% का फॉल देखने को मिला था, जो कि अभी सेम पूरा एग्जैक्ट वही सेम टू सेम 47% का अभी बिल्कुल फॉल हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए same to same, no change. तो इस हिसाब से मुझे लग रहा है यहाँ पे बढ़िया सा आपको आगे प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। लेकिन कोई भी स्टॉक में अगर पोजीशन बना रहे हैं तो आपको पैनिक नहीं करना है। यहाँ पे देखिए मार्च को जब ये स्टॉक में फॉल आया था ना, तो देखिए कितना परसेंटेज गिर चुका था यहाँ पे स्टॉक। यहाँ से लेके अगर कोविड के टाइम तक देखेंगे तो यहाँ पे 66% का गिरावट देखने को मिला था, ठीक है। तो इसीलिए स्मॉल कैप स्टॉक जिस हिसाब से भागता भी है उस हिसाब से वो गिरता भी है, हमें ये चीज़ का बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। लेकिन कोई भी स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे, आप अपना ब्लू चिप स्टॉक में आप मैक्सिमम 5% तक इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। अगर स्मॉल कैप स्टॉक होता है ना तो उसमें ओनली 2% तक इन्वेस्टमेंट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो Stock Market में आपको बढ़िया सा गेन मिल सकता है, तो आप स्ट्रैटेजी के हिसाब से आपको चलना चाहिए। फ्रेंड्स अगर आप वीडियो को पसंद आए, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में।